जय हिंद फ्यूचर ऑफिसर्स, मैं सचिन शौकंद आप सभी का स्वागत करता हूं आपकी सुपर हंड्रेड सीरीज़ में मानेकशॉ ऑफिसर्स एकेडमी पे। आज है डे फाइव और आज फिर से हम जीएस के एक ऐसे कंसेप्ट के बारे में पढ़ेंगे जिस कंसेप्ट की वजह से हमारी ज़िंदगी पूरी तरीके से बदल गई है। अगर वो कंसेप्ट हो नहीं होता, अगर वो साइंस का वो लॉज नहीं होते, तो जैसे आज हम हमारी ज़िंदगी जी रहे हैं वैसे हम हमारी ज़िंदगी नहीं जी रहे होते। तो हम बात करने वाले हैं आज की इस सीरीज़ में साउंड के बारे में। लेकिन साउंड के बारे में बात करने से पहले हम बात कर लेते हैं एनडीए और सीडीएस के अपकमिंग बैचेस के बारे में। अगर आप एनडीए और सीडीएस के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, आप घर से प्रिपेयर करना चाहते हैं या आप दिल्ली में आके प्रिपेयर करना चाहते हैं, दोनों केसेस में ऑनलाइन और क्लासरूम बैचेस आपके लिए अवेलेबल है। आपकी हर सब्जेक्ट के लिए आपको एक अलग मेंटर असाइन किया जाता है। सबसे पहले आपका सिलेबस खत्म करवाया जाएगा, आपके टेस्ट करवाए जाएंगे, आपको रिवीजन करवाया जाएगा और आपको साथ में रिटर्न के साथ साथ एसएसबी के लिए भी प्रिपेयर करवाया जाएगा। कंप्लीट कोर्स आपका ये रहेगा, रिटर्न प्लस एसएसबी का, वो भी बहुत ही ज़्यादा कम फीस के अंदर। तो अगर आप हमारे बैचेस के अंदर एनरोल होना चाहते हैं तो आप अपनी स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारे नए ऑफलाइन बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं फर्स्ट ऑफ जून से। तो अब बात कर लेते हैं हम हमारे आज के टॉपिक यानी कि साउंड के बारे में कि साउंड क्या होती है। तो साउंड एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है जो प्रोड्यूस करती है हमारे कानों के अंदर सेंसेशन सुनने की, कि साउंड की वजह से हम चीज़ें सुन पाते हैं। अब साउंड की वजह से हम चीज़ें सुन पाते हैं, साउंड एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है। तो जितनी भी एनर्जी के लॉज हम पिछले चैप्टर्स में पढ़ चुके हैं वो सारे लॉज आपका अप्लाई होते हैं साउंड के ऊपर भी। ये चीज़ें हमें समझने के बाद अब समझना ज़रूरी है कि साउंड प्रोड्यूस कैसे होती है। तो साउंड अगर मैं बात करूँ तो वो प्रोड्यूस होती है बाय वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट्स। जैसी भी वाइब्रेशन प्रोड्यूस होगी उस वाइब्रेशन की वजह से जो सेंसेशन हमें सुनाई देती है उसको कहा जाता है साउंड। तो ये बात हमें समझ में आती है। अब क्या साउंड को हम कहीं पे भी प्रोड्यूस होके वो कहीं पे भी बह सकती है? ऐसा नहीं है। साउंड प्रोड्यूस हो सकती है लेकिन प्रोड्यूस होने के बाद उसको ट्रांसमिट होने के लिए मीडियम की ज़रूरत पड़ेगी। बिना मीडियम के साउंड आपको नहीं सुनाई देगी। अगर मैं बात करूं कि अगर आप चांद पे हैं और वहाँ पे आपके पीछे बॉम्ब फोड़ दिया जाए तो भी आपको कोई आवाज़ नहीं आएगी, क्योंकि वहाँ पे एयर नहीं है, कोई मीडियम नहीं है साउंड के ट्रैवल करने के लिए। अब मीडियम तो अलग अलग हो सकते हैं, मीडियम आपका सॉलिड भी हो सकता है, मीडियम आपका लिक्विड भी हो सकता है और गैस भी हो सकता है। अब अलग अलग मीडियम में साउंड की जो स्पीड है वो अलग अलग होती है। तो सबसे ज़्यादा स्पीड आपको देखने को मिलती है आपके सॉलिड्स में, उसके बाद लिक्विड्स में, और सबसे कम आपको स्पीड देखने को मिलती है आपकी एयर के अंदर। अब हमने ये बात कर ली। अब क्या स्पीड ऑफ साउंड के ऊपर किसी और चीज़ का इम्पैक्ट भी पड़ता है? तो बिल्कुल पड़ता है, और यही बात आपके एग्जाम में पूछी जाती है। तो टेम्परेचर का इम्पैक्ट पड़ता है आपकी स्पीड ऑफ साउंड के ऊपर। बहुत सारे एस्पिरेंट्स को शायद ये बात नहीं पता होगी। तो जैसे ही जैसे आपका टेम्परेचर बढ़ता है वैसे वैसे आपकी स्पीड ऑफ साउंड भी बढ़ती रहती है। तो दोनों चीज़ें आपकी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती हैं एक दूसरे के। ये चीज़ हमें समझ में आ गई। नेक्स्ट जो हमें समझना है कि वो मूव कैसे करती है, हवा के अंदर हमारी साउंड मूव कैसे कर रही है। तो वाइब्रेशन जब भी हो रही है, यानी कि आपका फॉरवर्ड और बैकवर्ड आपके मोशन हो रही है कहीं पे, वहाँ पे कंप्रेशन और रेयरफैक्शन जैसी सिचुएशन क्रिएट हो जाती है। एक जगह पे आपका हाई प्रेशर एरिया क्रिएट हो जाता है और उसके जस्ट नेक्स्ट आपका लो प्रेशर एरिया क्रिएट हो जाता है। जो आपका हाई प्रेशर एरिया होता है वो कहलाता है आपका कंप्रेशन और जो आपका लो प्रेशर एरिया होता है वो आपका कहलाता है रेयरफैक्शन। आपका इस कंप्रेशन और रेयरफैक्शन की फॉर्म अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं कि कैसे मॉलिक्यूल्स के अंदर वो क्रिएट होती है और इसी तरीके से आपकी जो साउंड है वो मूव करती है। जो आपके पार्टिकल्स होते हैं वो अपनी स्पेस, अपनी जगह को छोड़ के कहीं और नहीं मूव कर रहे होते, बस वो आगे पीछे अपनी जगह पे वाइब्रेट कर रहे होते हैं, टू एंड फ्रो में मोशन कर रहे होते हैं, जिसकी वजह से कंप्रेशन और रेयरफैक्शन की स्थिति उत्पन्न होती है और हमारी साउंड आगे ट्रैवल कर रही होती है। I hope आपको ये कंसेप्ट समझ में आया होगा। अब वेव की अगर हम बात कर ही रहे हैं तो वेव को अच्छे से समझ लेते हैं कि वेव में कौन सी चीज़ क्या होती है। तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं वेव लेंथ के बारे में। तो जो चीज़, जो लेंथ, जो डिस्टेंस आपकी दो क्रस्ट या दो ट्रफ के बीच में होती है, क्रस्ट यानी जो ऊपर वाला हिस्सा जो आप देख सकते हैं अपनी इमेज में, और ट्रफ यानी नीचे वाला हिस्सा, जो इन दो कॉन्जिक्यूटिव क्रस्ट या ट्रफ के बीच की लेंथ होती है उसी को आपका वेव लेंथ कहा जाता है। वेव लेंथ हमें समझ में आ गया। इसके बाद हमें समझना है फ्रीक्वेंसी क्या होती है। फ्रीक्वेंसी होती है the number of peak through per unit time and it will give you frequency. मतलब एक यूनिट टाइम में कितनी बार आप अपनी वेव की मोशन को, चक्कर को कंप्लीट कर लेते हैं, वो आप फ्रीक्वेंसी को समझ सकते हैं। अब फ्रीक्वेंसी से क्या होता है, फ्रीक्वेंसी को एक तो मेज़र किया जाता है आपका हर्ट्ज के अंदर, दूसरा अगर आपकी हायर फ्रीक्वेंसी होगी मतलब आपकी जो साउंड है वो हाई पिच की है, अगर आपकी फ्रीक्वेंसी कम होगी that means आपकी जो साउंड प्रोड्यूस हो रही है वो लो पिच की है। I hope आपको फ्रीक्वेंसी का कंसेप्ट भी समझ में आया होगा। अब फ्रीक्वेंसी का जैसे जिक्र होता है तो वहाँ पे टाइम पीरियड का जिक्र भी करना ज़रूरी है। अब टाइम पीरियड क्या होता है? टाइम पीरियड होता है कि आपका एक ऑसिलेशन को कंप्लीट करने में कितना टाइम लगा, वो आपका माना जाता है कि टाइम पीरियड है। आपका जो टाइम पीरियड है और जो आपकी फ्रीक्वेंसी है वो एक दूसरे के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं हमेशा। ये बात हम आप याद रखेंगे कि यही आपके एग्जाम में पूछी भी जाती है। हमने इन दोनों के बारे में बात कर लिया, अब बात कर लेते हैं एम्पलीट्यूड के बारे में। It is the magnitude of the maximum disturbance on the medium on either side, कि वो ऊपर या नीचे की तरफ मैक्सिमम कितना आपकी वेव जा रही है उसको आप एम्पलीट्यूड कहते हो। और एम्पलीट्यूड आपका डिसाइड करती है कि आपकी जो साउंड है वो कितनी लाउड होगी या कितनी सॉफ्ट होगी। अगर आपकी साउंड बहुत हाई है that means उसका एम्पलीट्यूड ज़्यादा है, अगर एम्पलीट्यूड कम होगा that means जो आपकी साउंड होगी वो सॉफ्ट साइड पे होगी। I hope आपको एम्पलीट्यूड भी समझ में आया होगा। अब और क्या लॉज अप्लाई होते हैं साउंड के ऊपर? अब साउंड एक वेव की फॉर्म में काम कर रही है तो साउंड में रिफ्लेक्शन भी हमें देखने को मिलती है। मतलब साउंड आप एक सोर्स से निकलती है, दीवार पे या किसी ऑब्स्टेकल से टकराती है और वहाँ से रिफ्लेक्ट हो जाती है। ये बात हमें समझने आनी ज़रूरी है क्योंकि इसी बेसिस पे हमारा कंसेप्ट काम करता है इको का, और इको is that portion जो हमारे एग्जाम में हर बार पूछा जाता है और इस बार फिर से पूछे जाने के पूरे पूरे चांसेस हैं। अब इको क्या होती है? जब हम पहाड़ों में जाते हैं, खाली हॉल्स में होते हैं, बहुत जगह जब हम बहुत अपने नाम या कुछ चीज़ें चिल्लाते हैं, बोलते हैं, तो थोड़ी देर के बाद हमें हमारे शब्द वापस सुनाई पड़ते हैं। तो जी जो शब्द हमें वापस हमारे सुनाई दिए हैं, इस फिनोमिना को, इस इम्पैक्ट को कहा जाता है इको। अब इको आपका होने के लिए कुछ कंडीशन होनी बहुत ज़रूरी है। अब वो क्या है, वहाँ पे एक मिनिमम डिस्टेंस होनी ज़रूरी है। वो मिनिमम डिस्टेंस कितनी है वो निकालने का तरीका मैं आपको बता देता हूँ। अब क्योंकि अगर बाय चांस आप एग्जाम में भूल भी गए, आपको तरीका याद रहेगा तो आप आसानी से निकाल लोगे। हमारे ब्रेन को सेंसेशन ऑफ साउंड को आपका एनालाइज करने में 0.1 सेकंड का अराउंड टाइम लग जाता है। तो एक डिफरेंस हम निकाल सकते हैं ओरिजिनल साउंड और रिफ्लेक्टेड साउंड के बीच में, तो वो उससे ज़्यादा होना चाहिए। स्पीड आपकी एयर के अंदर साउंड की होती है 344 मीटर्स, तो मतलब आपकी जो ओरिजिनल साउंड है वहाँ से लेकर जो आपको इको वापस सुनाई दी है वहाँ तक की डिस्टेंस 34.4 मीटर होनी चाहिए। 34.4 मीटर मतलब आपकी साउंड प्रोड्यूस हुई, वो गई, वो टकराई और वापस आई, तो इतनी मिनिमम डिस्टेंस होनी ज़रूरी है। अब इसी बेसिस पे आपसे पूछा जाता है कि आपके और ऑब्जेक्ट के बीच में कितनी दूरी होनी चाहिए, तो वो दूरी तो इस टोटल डिस्टेंस का हाफ होनी चाहिए। That means 17.2 metre is the minimum distance which is required to create an echo की इको सुनने के लिए आपको मिनिमम इतना डिस्टेंस ज़रूरी है, इससे कम डिस्टेंस पे आप इको नहीं सुन पाएंगे। I hope आपको इको भी समझ में आया होगा। अब हमारे डायग्राम में हम देख रहे हैं कि यहाँ पे इको प्रोड्यूस हो रही है, लेकिन हमारी जो साउंड है वो आगे गई, रिफ्लेक्ट हुई, हमें सुनाई दी, वो पीछे गई, वो फिर से रिफ्लेक्ट हो रही है। ये बार बार क्यों रिफ्लेक्ट हो रही है? तो इस फिनोमिना को किस नाम से जाना जाता है? इस फिनोमिना को आपका जाना जाता है रिवर्बरेशन के नाम से। आपके एग्जाम में पीछे इस टॉपिक पे क्वेश्चन पूछा गया था, इसकी डेफिनेशन आपसे पूछी गई थी कि रिपीटेड रिफ्लेक्शन जो साउंड की होती हैं उनको आपका कहा जाता है रिवर्बरेशन। अब रिवर्बरेशन यूज़ कहाँ होती है? तो रिवर्बरेशन की यूजेस हैं आपके मेगाफोन में, आपके ट्रम्पेट्स में, आपके स्टेथोस्कोप में, या कर्व्ड डोम जो कॉन्सर्ट हॉल्स होते हैं वहाँ पे आपका रिवर्बरेशन का यूज़ किया जाता है। These are the uses of reverberation of sound. आपको ये भी एग्जाम्पल याद रखनी। ह्यूमन ईयर की अगर हम सुनने की रेंज के बारे में बात करें तो वो होती है आपकी ट्वेंटी हर्ट्ज से ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज। उससे नीचे की अगर आपकी साउंड है तो आपका बिलो ट्वेंटी हर्ट्ज की जो साउंड है बेसिकली उसको कहा जाता है इंफ्रासोनिक साउंड, और जो आपके ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज से ज़्यादा की जो साउंड होती है उसको अल्ट्रासोनिक साउंड के नाम से भी जाना जाता है। I hope ये समझ में आया होगा। अब इसके क्वेश्चंस आपको कहाँ मिलेंगे? इसके क्वेश्चंस आपको मिलेंगे हमारे टेलीग्राम चैनल पे। ये पीडीएफ आपको मिलेगी हमारे टेलीग्राम चैनल पे, जिसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा हमारे कमेंट सेक्शन में। अब जीएस सेक्शन की हमने बात कर ली, अब हम बात करेंगे हमारे इंग्लिश सेक्शन के ऊपर, क्योंकि इंग्लिश भी एक काफ़ी स्कोरिंग पोर्शन है और हम इसको मिस नहीं कर सकते हैं। इंग्लिश की हम बात कर लेते हैं तो आज का जो रूल है वो है कि ऐसे कुछ नाउन्स होते हैं जिनके साथ हमेशा सिंगुलर वर्ब ही आती है, जो हमेशा सिंगुलर फॉर्म में ही यूज़ किए जाते हैं। अब वो कौन से हैं, उनके नाम आपकी स्क्रीन पे होंगे, आप वीडियो को पॉज करके इनको नोट कर सकते हैं या टेलीग्राम चैनल पे जाके इनको वहाँ से नोट कर सकते हैं।
ये सारे आपको याद होने चाहिए कि आपके एग्जाम में ये वर्ड्स बार बार रिपीट होते हैं और ऐसे और भी बहुत सारे वर्ड्स होंगे, लेकिन मैंने जो मोस्ट रिपीटेड वर्ड्स हैं उनका यूज़ किया है आप लोगों के लिए कि आपको उनको ढूंढना ना पड़े। So these are the words. अब इनके साथ सिंगुलर फॉर्म ही आएगी। अब समझ लेते हैं कैसे। एक सेंटेंस है the scenery of Kashmir are enchanting. अब यहाँ पे the word which we have use is scenery, तो वो आपका हमेशा सिंगुलर फॉर्म में यूज होता है, तो यहाँ पे आर नहीं आना चाहिए आपका, यहाँ पे आना चाहिए is. He has given advices, तो सेम यहाँ पे आपका एडवाइसेस नहीं होना चाहिए, यहाँ पे आपका होना चाहिए एडवाइस। आई होप कि आपका ये रूल भी क्लियर होगा, आप नोट्स बना रहे होंगे। आपने अगर अभी तक ये सीरीज़ नहीं देखी है पहले, तो आप हमारे, अ, यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके ये कंप्लीट सीरीज़ को एक साथ देख सकते हैं। थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।
Please subscribe our Manekshaw Officers Academy YouTube channel, and for further MCQs, practice questions, mock tests, PDF and study material, join us on Telegram and Instagram. Link given in the description.